जय माता दी। आप सभी का आपके अपने चैनल Astrofriend Anshu में स्वागत है। मैं डॉक्टर अंशु गुप्ता आज के इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ वृश्चिक राशि का कैसा रहेगा मई का महीना, कैसा रहेगा मई के महीने में आपका स्वास्थ्य, आपकी शिक्षा, आपकी रिलेशनशिप, नौकरी और व्यवसाय। तो सबसे पहले जानेंगे वृश्चिक राशि की गोचर स्थिति किस प्रकार से है, क्योंकि जो भी जीवन हमारा व्यतीत होता है गोचर के अनुसार ही व्यतीत होता है। तो यदि आपकी वृश्चिक राशि है, वृश्चिक लग्न है या आपके नाम से वृश्चिक राशि बनती है तो आज का वीडियो आपके लिए है। वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला है, इसलिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके ऑल पे क्लिक करें। कैसा रहेगा आपका मई का महीना, तो जानते हैं गोचर स्थिति। आपके फोर्थ हाउस में शनि गोचर कर रहे हैं, सिक्स्थ हाउस में सूर्य, गुरु, राहु और बुध गोचर कर रहे हैं, एट्थ हाउस में मंगल और शुक्र गोचर कर रहे हैं, इलेवेंथ हाउस में चंद्रमा गोचर कर रहे हैं, ट्वेल्थ हाउस में केतु गोचर कर रहे हैं। तो गोचर के अनुसार कैसा रहेगा मई का महीना, सबसे पहले जानेंगे लग्न यानी कि आपका स्वास्थ्य, आपकी सेहत कैसी रहेगी मई के महीने में। तो यहाँ लग्नेश मंगल हैं जो अष्टम भाव में शुक्र के साथ गोचर कर रहे हैं। ऐसे में आपको अपनी सेहत का ध्यान रखना होगा। मई के महीने में आपको सर दर्द, बुखार, पेट से संबंधित शिकायत हो सकती है, तो खाने पीने का विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा। मई के महीने में बाहर का खाना पीना अवॉइड करिएगा। कैसी रहेगी शिक्षा आपकी मई के महीने में, तो यहाँ पे पंचमेश गुरु छठे भाव में गोचर कर रहे हैं, सूर्य, राहु और बुध के साथ गोचर कर रहे हैं। पढ़ाई में मन नहीं लगेगा, कॉन्फिडेंस नहीं रहेगा, आलस आएगा, आज नहीं कल पढ़ लेंगे, थोड़ी देर में कर लेंगे, अभी जल्दी क्या है, बहुत समय पड़ा है। पर आपने स्टडीज़ को इग्नोर नहीं करना है। कैसी रहेगी रिलेशनशिप आपकी मई के महीने में, तो रिलेशनशिप भी हम फिफ्थ हाउस से ही देखते हैं। फिफ्थ लॉर्ड सिक्स्थ में है, सूर्य राहु बुध के साथ है, तो ऐसे में आपको रिलेशनशिप में बहुत संभल कर चलना होगा, क्योंकि आप अपने पार्टनर पर बेवजह शक और गुस्सा करेंगे, जिसके कारण आप दोनों के बीच में अनबन होगी और किसी थर्ड पर्सन के कारण रिलेशनशिप में समस्या उत्पन्न हो सकती है। तो ध्यान रखिए, अपने रिलेशनशिप को संभाल कर रखिए। कैसा रहेगा वैवाहिक जीवन मई के महीने में, तो सप्तमेश शुक्र हैं जो अष्टम भाव में गोचर कर रहे हैं। ऐसे में आपको अपनी रिलेशनशिप, अपने वैवाहिक जीवन में बहुत ही संभल कर चलना है, गुस्से पे कंट्रोल रखना है, क्योंकि गुस्से और शक के कारण आपके पार्टनर आपसे इरिटेट हो सकते हैं और ये परेशानियाँ आपकी बढ़ सकती हैं। ध्यान रखिए, जब समस्या बढ़ जाएंगी तो ऐसे में आप दोनों के बीच में बहुत सारी परेशानियाँ उत्पन्न हो जाएंगी, यहाँ तक कि डिवोर्स का भी योग बन रहा है। तो आप अपनी रिलेशनशिप में संभल कर चलिए। कैसा रहेगा नौकरी और व्यवसाय मई के महीने में? तो यहाँ पर आपको मई के महीने में बहुत मेहनत करनी होगी। मेहनत करके ही कैरियर में आपको सफलता मिलेगी। मेहनत कर, करिए और मेहनत में फोकस करिए। यहाँ आपका कंसंट्रेशन और डिस्ट्रैक्शन बढ़ रहा है जॉब और व्यवसाय में, तो सफलता के लिए पूरा फोकस करके चलें। किसी की बातों पर ध्यान ना दें। किसी भी प्रकार का लेन देन मई के महीने में आपको नहीं करना है। किसी भी प्रकार का आप इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हैं, कोई प्लानिंग कर रहे हैं इन्वेस्टमेंट करने की, तो मई का महीना आपके लिए अच्छा नहीं है। फिर भी आप करना चाहते हैं तो जन्म पत्री का अच्छे से विश्लेषण कराकर ही कोई भी नया कार्य शुरू करें। अपने आसपास के लोगों से सतर्क रहिए, क्योंकि आपके आसपास के लोग आपके पीछे से गुटबाजी कर रहे हैं और आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। तो नौकरी और व्यवसाय में आपको बहुत ही संभल कर चलना होगा। कौन से हैं वो उपाय जो आपको ज़रूर करने हैं मई के महीने में? तो आपको दिन के समय अपने लंच की थाली की पहली रोटी गाय को ज़रूर खिलानी है और रात की थाली यानी कि आप जब डिनर करते हैं तो डिनर की पहली रोटी आपने कुत्ते को ज़रूर खिलानी है। पक्षियों का सतनाजा आप रोज़ डालेंगे। आटा और पाउडर शुगर इक्वल मात्रा में मिलाकर आपने काली चींटियों को रोज़ खिलाना है। ये तीनों उपाय शुरू कर दीजिए और देखिए जो भी समस्या आपके जीवन में चल रही हैं वो तो दूर होंगी ही। मई के महीने में जो परेशानियां आपकी आने वाली हैं वो भी ये उपाय करने से दूर हो जाएंगी। उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आपके लिए लाभकारी साबित होगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करें। वीडियो से संबंधित यदि आपका कोई प्रश्न है तो वीडियो के ही कमेंट बॉक्स में लिखकर आप पूछ सकते हैं। जय माता दी, आपका दिन शुभ हो।